अब की नहीं मिलेगी सरकार तुम्हारी चुनावी जुमलों से, क्योंकि जनता होशियार हो गई है। ये बात अब जनता दल यूनाइटेड के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह भाजपा को बता रहे हैं। ललन सिंह ने बिहार के पूर्व उप मुख्यमंत्री और राज्यसभा सांसद सुशील मोदी को तथ्यों के साथ जवाब दिया है। जब ललन सिंह ने कहा था कि अमित शाह ने साजिश करके दो हज़ार सत्रह में महागठबंधन तुड़वा दिया था, नीतीश को आर जे डी से अलग करा दिया था। इस खुलासे के बाद भाजपा के अंदर बेचैनी साफ दिख रही थी और इस बेचैनी पर बिहार के पूर्व उप मुख्यमंत्री सुशील कुमार मोदी का जवाब आया। सुशील मोदी ने वीडियो जारी करते हुए ललन सिंह को नसीहत दे दी और तमाम जो आरोप लगे थे उसकी एक एक पटकथा, कथा और पूरी स्क्रिप्ट बता डाली। फिर ललन सिंह सामने आए, उन्होंने ट्वीट किया, क्रमवार उन्होंने जवाब दिया है सुशील मोदी को, तथ्यों के साथ जवाब दिया है। कहा है घबराइए नहीं, आपके पास भी जो है ना जवाबों का जो पटा पिटारा है वो नहीं रहेगा। ललन सिंह ने अपने ट्विटर पे क्या कुछ लिखा है उसकी हम बात कर रहे हैं। ललन सिंह जनता दल यूनाइटेड के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, वो अब से कुछ देर पहले ट्वीट किए हैं और सबसे पहले उन्होंने लिखा है, अब नहीं मिलेगा राज चुनावी जुमलों से, अब की जनता है होशियार तुम्हारे जुमलों से, जुमलेबाज हाजिर हो, देश की जनता हिसाब और जवाब चाहती है, हिसाब दो जुमलेबाजो, देश की जनता को जवाब तो दो। उसके बाद सीधे तौर पर लिखा है कि भाजपा मुक्त भारत मिशन दो हज़ार चौबीस। सुशील कुमार मोदी जी को तथ्यों के साथ जवाब दिए हैं ललन सिंह ने। लिखा है ललन सिंह ने कि गृह मंत्री अमित शाह जी ने दो हज़ार बीस के चुनाव में साजिश किया था या नहीं, यानी ललन सिंह ने वो खुलासा किया है कि दो हज़ार बीस के चुनाव में राजद ने जो आरोप लगाया था एन डी ए के ऊपर वो आरोप सही था, क्योंकि अब इस बात का खुलासा ललन सिंह कर रहे हैं। ललन सिंह का कहना है कि दो हज़ार बीस के चुनाव में साजिश हुई थी, ये सुशील मोदी को बताना होगा कि अमित शाह ने साजिश किया था या नहीं। दूसरा उन्होंने लिखा है I R C T C आरोप पत्र दो हज़ार सत्रह में दायर हुआ था कि नहीं, यदि हां तो दो हज़ार बाईस तक क्या हुआ उसका, कुछ नहीं हुआ, तो क्या यह साजिश नहीं थी? पूर्णिया हवाई अड्डा बनकर तैयार हुआ है या नहीं? देश के जुमलेबाज गृह मंत्री तो बोल रहे हैं कि बनकर तैयार हो गया है, भाई बजाओ ताली।
डॉक्टर ए पी जे अब्दुल कलाम कृषि महाविद्यालय किशनगंज बिहार सरकार के खजाने से बना, जिसका श्रेय जुमलेबाज गृह मंत्री लेना चाहते हैं, क्यों? इसका जवाब सुशील मोदी को बताना होगा। साथ ही साथ अगले ट्वीट में वो लिख रहे हैं, सुशील जी आप भागलपुर से एक बार सांसद रहे, किसकी कृपा से थे, हम बताएं या फिर आप खुद बताएंगे? ये आरोप ललन सिंह ने सुशील मोदी के ऊपर लगाया है। आगे सुशील मोदी ने जो जवाब दिया था ललन सिंह को, उस पर पलटवार करते हुए सीधे तौर पे ललन सिंह ने एक लंबी चौड़ी सवालों की लिस्ट है वो सुशील मोदी को दे दी है और पूछा है कि आप बताइए कि जब आप भागलपुर से सांसद बने थे एक बार चुनाव लड़के, तब किसकी कृपा से बने थे। आगे लिख रहे हैं ललन सिंह, जरा यह भी बताइए कि जेडीयू के गठबंधन से पहले भाजपा कितनी सीट पर जीतती थी और गठबंधन के बाद कितनी सीटें चुनाव जीती। ये सवाल सीधे तौर पे ललन सिंह ने बीजेपी से पूछा है, सुशील मोदी से पूछा है और कहा है बौखलाइए मत, दो हज़ार चौबीस में पता चल जाएगा, आंसू बहाने के लायक भी नहीं रहिएगा। यानी सीधे तौर पे ललन सिंह ने सुशील मोदी को जवाब दिया है, उनसे सवाल पूछा है, कहा है कि आप बौखलाहट में जो बयानबाजी कर रहे हैं उससे कुछ नहीं होने वाला है, बौखलाइए नहीं, दो हज़ार चौबीस में आपको मालूम पड़ जाएगा कि अब आपके पास आंसू बहाने के लायक भी आप हैं या नहीं। अगले सवाल में सुशील मोदी ने लिखा है, मेरी व्याकुलता मंत्री बनने में नहीं बल्कि पार्टी को बचाने में थी। सुशील मोदी ने कल वीडियो जारी कर कहा कि ललन सिंह जो आरोप अमित शाह पर लगा रहे हैं वो दरअसल केंद्रीय कैबिनेट में जगह नहीं मिलने से जो व्याकुलता है वो ललन सिंह की दिख रही है। ललन सिंह मंत्री बनना चाहते थे लेकिन वो बने नहीं और इसी वजह से वो इस तरीके के बयानबाजी कर रहे हैं, जिस पर अब सुशील मोदी के इन आरोपों पर ललन सिंह की तरफ से पलटवार हुआ और उन्होंने लिखा है कि आप व्याकुलता में मंत्री नहीं बनने वाली बात नहीं है, बल्कि हमने पार्टी बचाने के लिए ये सब जो काम किया है वो किया है। मेरी व्याकुलता मंत्री बनने में नहीं बल्कि पार्टी को बचाने में थी, जिसके खिलाफ आप लोग षड्यंत्र कर रहे थे। मंत्री बनना जिनके जीवन की अंतिम इच्छा थी, उनको आप लोगों ने अपने साथ मिलाकर जेडीयू को खत्म करने का षड्यंत्र किया, क्या यह सत्य नहीं है? ललन सिंह ने आर सी पी सिंह का नाम लिए बगैर ही लिख डाला है कि जिस व्यक्ति की अंतिम इच्छा मंत्री बनने की थी उसको आप लोगों ने मंत्री बनाया और उसको अपने साथ मिलाकर षड्यंत्र करवाकर जनता दल यूनाइटेड को खत्म करने की जो साजिश आप लोग जो रची थी उसको अब मैंने बचाया है, ना कि मैं मंत्री बनने के लिए परेशान था। आगे लिख रहे हैं कि दो हज़ार पांच में जब सरकार बनी थी उस समय उप मुख्यमंत्री बनने की आपकी जो व्याकुलता थी हम बताएं या फिर आप बताएंगे? ललन सिंह ने सुशील मोदी के उन तमाम जो राजनीतिक कैरियर है, जहां ललन सिंह सुशील मोदी के साथ बराबर सत्ता के करीब रहे, उनकी उन कमजोरियों को जानते हैं, उस कमजोरी पर भी तंज कसते हुए उसे भी उस दुखदाई नस को दबाने की कोशिश ललन सिंह ने कहा है और कहा है ये आप बताइएगा या हम बता दें, आप चिंता मत कीजिए, दो हज़ार चौबीस का चुनाव आने वाला है और देश भाजपा मुक्त हो जाएगा, क्योंकि भाजपा मुक्त भारत के नारे से भी जीत कर दिखाएंगे। ये नारा जो होगा भाजपा मुक्त भारत का नारा लगेगा दो हज़ार चौबीस में। अगले सवाल में सुशील मोदी के ऊपर हमला करते हुए ललन सिंह ने पूछा है, अगर जानकारी नहीं है तो आर एस एस के श्री अनिल ठाकुर जी से पूछ लीजिए कि दो हज़ार बीस का चुनाव आपके शिष्य कैसे जीते। ये सीधे तौर पे दसवां जो सवाल था ललन सिंह का। उसके बाद ग्यारहवां सवाल, हम स्वागत करेंगे यदि आप हमसे दो हज़ार चौबीस का चुनाव भाजपा मुक्त भारत के नारे पर लड़ रहे हैं। ललन सिंह ने सुशील मोदी का स्वागत भी कर दिया है, कहा है कि आप आइए और भाजपा मुक्त चुनाव लड़ने में मदद कीजिए। क्या मैं आपको यह भी बताऊं कि दो हज़ार चार और दो हज़ार उन्नीस के चुनाव में भाजपा के कार्यकर्ता आपके इशारे पर क्या कर रहे थे, उसके बावजूद भी मैं जीत गया, साक्ष्य है मेरे पास, बता दूं। सीधे तौर पर ललन सिंह ने कहा कि दो हज़ार चार और दो हज़ार उन्नीस के चुनाव जब वो लड़ रहे थे उस वक्त बीजेपी के कार्यकर्ता सुशील मोदी के इशारे पर ललन सिंह के खिलाफ क्या कुछ कर रहे थे, उसका पूरा का पूरा सबूत है उनके पास। ये आरोप जो है ललन सिंह लगा रहे हैं सुशील मोदी के ऊपर। आगे उन्होंने लिखा है, क्या आपके अंदर इतनी साहस है कि कह सके कि श्रद्धेय अटल और आडवाणी जी वाला एन डी ए अब नहीं रहा, अब तो आप बस चाकरी और चापलूसी ही कीजिए, राजनीति नहीं कीजिए। ये बड़ा आरोप ललन सिंह ने सुशील मोदी के ऊपर लगाया है। आगे लिखा है कि सुशील जी आप दया के पात्र हैं, वैसे भी आप हमारे नेता के बहुत करीबी रहे हैं, संभव है आज भी हैं, इसलिए आप हमेशा से तिरस्कृत रहे हैं। खैर आप पर कुछ नहीं बोलना है हमें, आपको कुछ मिल जाए, हम सबकी सहानुभूति आपके साथ है। आपके आका गृह मंत्री जुमलेबाजी कर रहे हैं, अब देश जुमलेबाजी से नहीं हकीकत से चलेगा। दो हज़ार चौबीस में देश भाजपा मुक्त होगा, इंतजार करिए। तो सीधे तौर पे ललन सिंह ने बिंदुवार करके एक एक सवालों का जवाब, तकरीबन तेरह से ज्यादा सवाल है, उन सवालों पर सुशील मोदी को घेरा है और सुशील मोदी के ऊपर जो आरोप है वो भी लगा डाला है।